Roman Reigns losing his championship. तो Roman Reigns अपने एक Championship को बहुत जल्द हारने वाले हैं। कौन सुपरस्टार रोमन को बीट करने वाला है, क्या कुछ पूरी स्टोरी है, इसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। इस वीक के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के viewership के बारे में भी वीडियो में हम बात करेंगे और Roman Reigns versus Brock Lesnar के समर स्लैम Feud के बारे में एक बहुत ही बड़ा शॉकिंग बात निकल के सामने आ चुका है। क्या है वो शॉकिंग बात, उसके बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है हमारे the tribal chief Roman Reigns के दोनों चैंपियनशिप्स के बारे में। तो माना ऐसा जा रहा है जो WWE है वो फिर से वर्ल्ड चैंपियनशिप्स को स्प्लिट करने वाला है, यानी कि जो Universal Championship है वो या फिर स्मैकडाउन के एपिसोड में जाएगा या Monday night RAW के एपिसोड में, और WWE Championship भी इसी तरह या स्मैकडाउन के एपिसोड में जाने वाला है या फिर Monday night RAW के एपिसोड में। यानी कि Roman Reigns अपने एक Championship को हारने वाले हैं और मोस्ट लाइकली जो हमारे Roman Reigns को डिथ्रोन करने वाला है वो है हमारे Seth freakin Rollins. माना ऐसा जा रहा है Seth freakin Rollins वो इंसान हो सकते हैं जो कि हमारे ट्राइबल चीफ Roman Reigns को बीट करेगा इस उसके एक वर्ल्ड Championship के लिए। तो ये है हमारे Roman Reigns के फ्यूचर प्लान्स कि Roman Reigns बहुत जल्द अपने एक Championship को हार सकते हैं। अब देखते हैं कब हारेंगे हमारे Roman Reigns अपने एक Championship को, लेकिन ये बिल्कुल कंफर्म है कि Roman Reigns के जो दोनों वर्ल्ड चैंपियनशिप्स है उनमें से एक रोमन से जाने वाला है। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? क्या आप लोग चाहते हो रोमन अपने चैंपियनशिप्स को लूज करे? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि हम WWE फैंस के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है, क्योंकि माना ऐसा जा रहा है जो हमारे the game triple H है वो WWE के फॉर्मर सुपरस्टार्स यानी कि जिन्हें WWE ने अपने कंपनी से निकाल दिया या फिर जिन्होंने WWE को छोड़ दिया है उन्हें फिर से लाने वाले हैं। अब माना ऐसा जा रहा है जो सबसे ज्यादा एक्सपेक्ट किया जा रहा है रिटर्न वो है हमारे the fiend Bray Wyatt का WWE return. The fiend Bray Wyatt सबसे बड़ा नेम है कि ट्रिपल एच वापस से लाने वाले हैं, ऐसा माना जा रहा है। उसके बाद हमारे the monster among men Braun Strowman का भी नेम आता है। ये दो बड़े सुपरस्टार्स का रिटर्न हम सबको बहुत जल्द WWE में मिल सकता है। तो हम सबके फेवरेट सुपरस्टार्स है monster among men Braun Strowman and the fiend Bray Wyatt. तो दो बड़े सुपरस्टार्स, दो फेवरेट, दो फैन फेवरेट सुपरस्टार्स का रिटर्न बहुत जल्द WWE में हो सकता है। क्या आप लोग एक्साइटेड हो the fiend Bray Wyatt and the monster among men Braun Strowman के रिटर्न के लिए? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है कल के Monday night RAW के एपिसोड के बारे में। तो कल के Monday night RAW के एपिसोड में तीन WWE returns हो सकते हैं।
तो एक है हमारे the boss Sasha banks का डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न और दूसरा है हमारे जो naomi है उसका डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न और जो तीसरा रिटर्न है वो है Johnny gargano का डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न। तो ये तीन डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं कि हो सकते हैं कल के Monday night RAW के एपिसोड में, क्योंकि अब जो ट्रिपल एच है वो डब्ल्यू डब्ल्यू के फार्मर सुपरस्टार्स यानी कि जो अब डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ नहीं है उन्हें फिर से लाने वाले हैं। अब देखते हैं किन किन सुपरस्टार्स को ट्रिपल एच लेके आते हैं वापस फिर से। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है इस वीक के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के व्यूअरशिप के बारे में, जिसमें हमारे the tribal chief Roman Reigns आते हैं और कैरियन क्रॉस का डब्ल्यू डब्ल्यू रिटर्न होता है। तो जो इस वीक के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन का व्यूअरशिप निकल के सामने आ चुका है वो है 1.983 मिलियंस, यानी कि 2 मिलियन से नीचे है इस वीक के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड का व्यूअरशिप। अब Roman reigns का रिटर्न भी हुआ, फिर भी जो व्यूअरशिप है वो डाउन चला गया। देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या व्यूअरशिप में उछाल आता है, क्या व्यूअरशिप में बूस्ट आता है या फिर नहीं। क्या लगता है आप लोगों को, क्या कहना है आप लोगों का इस वीक के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के व्यूअरशिप के बारे में? क्या ये व्यूअरशिप डिजर्विंग है या फिर नहीं? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है और ये जुड़ी हुई है हमारे the tribal chief Roman Reigns and the beast incarnate Brock Lesnar के समर स्लैम Feud के बारे में। तो Roman Reigns and Brock Lesnar के समर स्लैम Feud के बारे में एक बहुत ही बड़ा शॉकिंग बात निकल के सामने आ चुका है, क्योंकि 17 जून के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड में हमारे ब्रॉक लेसनर का रिटर्न हुआ और वो Roman reigns पर अटैक करते हैं। लेकिन 17 जून के फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड के बाद समर स्लैम 2022 के शो तक हमारे Brock Lesnar and Roman Reigns एक दूसरे के आमने सामने किसी भी Monday night RAW के एपिसोड, किसी भी फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन के एपिसोड में नहीं आते हैं। तो क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? ये फर्स्ट Feud है जिसमें डब्ल्यू डब्ल्यू के जो वीकली शोज होते हैं इनमें वो दोनों सुपरस्टार्स एक दूसरे के सामने नहीं आए हैं। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? ये रहा आज की अपडेट्स वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।